आप देख रहे हैं दिल्ली अप्थम्टे अपा आगे जाके बाइक से किरें शीने में दर दोने लगा और हापने लगे हापते हापते उन्होंने फिर अपना आप दम तो डोक्टर कर दो जाँ कद दो हुआ चाहिक ... होड़े नके चेस्क में पेन हो रहा है माम किसी ही डॉक्टरेनिये बात नहीं सुनी साप नहीं ही लाम बेट कर गए धि माम कोई मशीन नहीं थी तू कैसे… अच्छाइब देटाइब आज़े दो यह एब भावावजा थे पॉआजी अच्छाइब टेंटियल बन रहता हुए वैसे वैसे पुल्श वह लोग खिलिया गया हुए उनकी जहातर बाते हैं और हमारी कोई सब्सक्राइब कर रहा उसके भाई के साथ पुलिस वाले मिलके पाते कर रहे थे गाड़ी में बैठके नमस्कार आप देख रहे हैं दिल्ली अप्टिडेट और मैं हूँ आपके साथ शिवानी मोरवार इस वक्त मैं बुद्वियार में मौजूद हूँ जहासे एक हैरान कर देने वाला मामला सामने आता है जिहां एक वैक्ति थे वो हॉस्पिटल जा रहे थे अपने पापा को देखने के लिए और रास्ते में एक नश्य की हालत में कार्चालक ने उनको टक्कर मार दी जिनके वज़े से उनकी मौत हो गयी और उनकी एक बेटी थी वो घायल हो गई उनके जो परिवा तो मैं गया तो तो बात चीत हूं से उनके चाती में चोट लगा था वो कहरे थे चाती डेमेज है मेरा दर्द हो रहा था डॉक्टर से चेक कराये तो कहरे हड़ी तो टूटा नहीं अंदर गया ना चेक करने पर पता लगेगा बाते भी कर रहे थे वो लेकिन इतना तेज लिए पट्टी के लिए हम तूसरे कमरे में गया डॉक्टर साब ने का लेकिन अचानक फिर उनको बहुत ज्यादा तेज दर्द होने लगा और हाथ सीने में दर्द होने लगा और हाफने लगे हापते आपते उन्होंने फिर अपना दम तो डॉक्टर साब आए विर ञंसे नाब पी रकाता गए ये और उसके पुलीष वालों ने खुद परगड़ा यpent वरिक पे पुलिस वालों के भी गाली बत्ट लिजी कर आब इसने पुलीसिए और उसके के में से दो बतल बहुत दारू भी मिला है तो उसका तो उसी टाइम पर बेल भी कर दिये और चल छूट भी गया हूँ पुल ने उसकी जमानत होगी असर लगता नहीं कि जमानत हो कर दिये एक एदम से तीन बच्चे है राके जी उनको विंसाफ मिलना चीह मैं हाला तो बहुत ख हो गई और उसको फितल में भेजा हमने जी अधर आगको भर भी कोई नहीं क्या पुरा दिन खराब कर दिया और जुख जो दूसरा जो एक्सिदेंट करा उसके बाई के साथ पुलिस वाले मिलके बाते कर रहे थे गाड़ी में बैठ के पुलीस ऑलेकर रहे हमारे हिसाब से तो पाले करवाई नहीं कर रहे है कि प्रद्वल लोग इस काड़े और क्यून कर रहे हैं चाहिए जो 9 १ हो उन पेलगु होना चाहिए इसमें अदूरा नहीं रहे चाहिए लोग हमारी कुछ सुनवाई नहीं कर रहे हैं बिल्कुल इनसाफ तो चाहिए न तीन बच्चे अगे और आगे हम चाहते हैं कि इनके इनका फैमिली में अकेले थे यह कमाने दाने वाले इनके तीन बच्चे हैं और बड़े बड़े हैं कि इसके लिए इसके लिए इसके लिए इनसाफ़ा में चाहिए नहीं करते हैं यह बिलकुल गलत बात है और यह पुलीस वाले ऐसा कर रहे हैं यह बहुत दुख्ची वाद है कि हमारे उपर एक परसानी आयूई है उसके बाद भी हमें help नहीं मिल रहा है तो आप सोच सकती है कि कितना बड़ा दिक्कत हो रहा है हमारे उमीद है कि पुलिस वाले कुछ करेंगे क्योंकि तीन बच्चे इनके हैं छोटे-छोटे हैं घर में कोई कमाने वाला नहीं है इनके पेरेंट्स हैं जो पादफादर हैं इसाई में उनके नाक से बलड निकल रहा है वह इनको देखते हैं वह भी मेरे खाल चले ही जाएंगे जहां तक मेरा ख्याल है लोग वेट कर रहे हैं और उनको कुछ हो गया चल नहीं पाते हैं चोटे-बच्चे बच्ची अभी बेवस हो गई है उसको अस्तार में ले प्रशाशन की बात करते हैं तो उनको पहले पकड़ते उसके बाद छोड़ बीड़ेते हैं तो हमारे दिल पर क्या गुजरेगी कम से बात करने चाहिए क्या है, तो विक्टिम से बात करने के बाद करें जो इसने हिट रने ने चाहते हैं कि हमारे साथ जो भी यह आ पे लोग हैं जो प्रोस के लोग हैं, अब सब यहीं चाहते हैं कि पुलिस कारवाई करें, ऐसे बंद आइसे लोगला, आफ कि पीने के बाद पांच-पांच लुग बैठैं गाड़ी में और मारते भी हैं पुलिसवार भी करते हैं विल्कोस बदा इन इन यह तो यह कितनी गलत बात क्या कि एक तो अदा भी रहे हैं हमें जान से मार भी दिया और Giving sample कर रहें हैं पुलिसा nutre करेंब करें सेटिंग करेंग और यहां प्याइब नाम खुशिया क्या हुआ था आप अपड़े पापा के साथ पीछे बैटे थे दादा को देखने जा रहता है क्या था पूरा हुआ था दादा की दबेद क्राप थी नोस से ब्लीडिंग हो रही थी हम उनकी देख भालकर के रात में वापस आ रहे थे मैं कार वाले ट्रुंक कर रखा था उसकी कार में दो बॉटल रखी हुए थी अपय को लिए पीछे से लिखा दीया मैं पीछे किर गई आप मेरे बैंग बहुत बहुत पेन कर रही है पैर में बहुत बहुत हुआ उन्हरा है पापा έगे जाके बाइक से किर ए उसके बाद में पापा पापा बॉला तो मेरी बैक बॉन की मार्स पटी हुई है पुरी तो मैं तो होस्पिटर लेकर जाये गया था आप बतारी कि इलाज नहीं मिला था क्या था मैं पापा बोल रही उनके चैस्ट में पेन हो रहा है कोई मशीन भाइब कोई थे रहे का फिटल एप में कोई मशीन नहीं नहीं है बचाते हूं लोगों ने पी रखी थी जो राकेश को टक्कर मारते है उसकी बाइक को उसका वीडियो भी है पुलीस वालों को गाली बक रही है उसके भाण भी पुलीस उनका ही साहथ दे रही है और जिससे आप देख सकते हैं कि परिवार वालों में काफी इस बात का रोश है कि हमें जल से जल इनसाफ मिलना चीए क्योंकि मैं आपको बता दू कि राकेश के परिवार में तीन छोटे छोटे बच्चे है उनके फादर ओल्रेडी ही बिमार चल रहे है और साथ इसाथ घर में कामाने वाला कोई नहीं है तो उनको यह कहना है कि हमें जल से जल इनसाफ चीए ऐसी तमाम बड़ी खबरों के लिए जुडेर मार साथ देखते रहे दिल्ली अप्टू डेट